नमस्कार दोस्तों, स्वागत है इस नई वीडियो में बात करने वाले हैं बीपीएससी 69th प्री एग्जाम का फॉर्म कैसे फिल करेंगे। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको जो एक लाइव फॉर्म फिल करके बताने वाला हूं, ताकि आपको फॉर्म भरने में किसी प्रकार की मिस्टेक ना हो। ए टू जेड प्रोसेस में बताऊंगा, फाइनल करने तक का जो है फुल प्रोसेस में बताऊंगा, पेमेंट करने तक का। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए ताकि आपको सारी जानकारी अच्छे से समझ में आ सके कि कैसे जो है बीपीएससी 69th के लिए फॉर्म को भरना है। तो ये फॉर्म भरने के लिए बीपीएससी की वेबसाइट पर आएंगे। यहाँ देखिए ऑनलाइन अप्लाई का एक बटन मिलता है, जैसे भाई इसे क्लिक करेंगे ये वाला ऑप्शन खुलेगा। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे आपके सामने ये वाला वेबसाइट खुल जाता है, आप यहाँ से फॉर्म को भरेंगे। और आपकी सुविधा के लिए मैंने आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जानकारी को पढ़ सकते हैं, कहाँ कितनी वैकेंसी है, एप्लीकेशन फी, एज लिमिट, सब चीज वहाँ पे मैंने दिया हुआ है और वहीं से अप्लाई लिंक पे भी आ सकते हैं। अब ये देखिए अप्लाई का पोर्टल है जहाँ से आपको फॉर्म को भरना है। यहाँ आपको नीचे आना है, ये देखिए sixty ninth double C E integrated sixty ninth combined competitive examination 15 जुलाई से लेकर 8 अगस्त 2023 तक फॉर्म को भरेंगे और यहाँ से नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ से इंस्ट्रक्शन भी डाउनलोड कर सकते हैं। और यहीं से देखिए आपको एक बटन मिलता है अप्लाई ऑनलाइन का, आप इस पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे आपका फॉर्म यहाँ पे खुल जाएगा। वन टाइम रजिस्ट्रेशन फॉर्म यहाँ देखिए खुल चुका है। यहाँ पे आपको अपना जो है फर्स्ट नेम लिखना है। मान लीजिए आपका नाम दीपक है और कुमार भी है, दीपक कुमार, तो लास्ट में कुमार लिख देंगे इस तरह से। कोई मिडिल भी नाम है तो मिडिल भी नाम यहाँ लिख देंगे। मान लीजिए आपका नाम है दीपक कुमार, यहाँ सिंह, तो ऐसे सिंह भी आप लिख सकते हैं, देख रहे हैं ना। तो इस तरह से अगर मान लीजिए आपका केवल एक ही लेटर का मतलब केवल फर्स्ट नेम ही है तो आप केवल फर्स्ट नेम ही यहाँ पे लिखेंगे, लास्ट नेम मिडिल नेम लिखने की आवश्यकता नहीं है। इस तरह से उसके बाद डेट ऑफ बर्थ यहाँ से आपको चूज करने का ऑप्शन मिलेगा, आप चूज कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे फादर्स नेम, यहाँ पे हस्बैंड नेम, अगर कोई विवाहित महिला है उनके लिए हस्बैंड नेम यहाँ पे बोला गया है। यहाँ मदर्स नेम लिखना है, फिर यहाँ पे मैरिड है कि अनमेरिड है यहाँ पे आपको बताना है। उसके बाद से जेंडर बताना है, मेल है कि फीमेल है या थर्ड जेंडर जो भी है बताएंगे। सिलेक्ट आईडी टाइप, इसमें से एक आईडी प्रूफ आपको चूज करना है। ध्यान रहे अगर आप आधार कार्ड देते हैं तो जो इनका एप्लीकेशन फी लग रहा है उतना ही लगेगा। अगर आप आधार कार्ड नहीं देते हैं, सपोज आप पैन कार्ड या डीएल देते हैं तो आपको दो सौ रुपया एक्स्ट्रा देना होगा, जो आपके एप्लीकेशन फी है उससे दो सौ रुपया एक्स्ट्रा। देख रहे हैं यहाँ पे चूज करने पे ये ऐसा ऑप्शन आ रहा है कि अगर आप जो है पैन कार्ड देंगे तो आपको एडिशनल दो सौ पर पोस्ट के हिसाब से आपको चार्ज लगेंगे। तो अच्छी बात है, आधार कार्ड सबके पास है, आधार कार्ड आप यहाँ चूज करिए, आधार कार्ड ही दीजिए। फिर आधार कार्ड का जो है पीडीएफ आपको अपलोड करनी है, सौ के बी के आसपास होनी चाहिए पीडीएफ में आपको जो है। और ध्यान रहे आधार कार्ड जब आप अपलोड कर रहे हैं ना तो पीडीएफ जो आप बनाएंगे वो आधार कार्ड का फ्रंट और बैक दोनों एक सामने दिखना चाहिए। ये नहीं कि केवल फ्रंट लगा दिए केवल बैक, दोनों दिखना चाहिए, आगे पीछे दोनों एक साथ, ठीक है। यहाँ सिटीजन पूछ रहा है इंडियन, आपको यहाँ पे यस कर देना है। पूछ रहा है क्या आप बिहार के ओरिजिन है, परमानेंट रेसिडेंस, यस करना है आपको। और अपना निवास प्रमाण पत्र यहाँ पे आपको सर्टिफिकेट नंबर, इशू डेट और निवास प्रमाण पत्र का जो है यहाँ पे आपको पीडीएफ अपलोड करना है जो आपने बनवाया हुआ है। ये ब्लॉक लेवल पे आपने बनाया होगा, सर्कल ऑफिसर या रेवेन्यू ऑफिसर के द्वारा, वही आपको यहाँ पे अपलोड करना है। अगर आप परमानेंट निवासी नहीं है बिहार के तो आप इसे नो करेंगे तो उनको नहीं लगेगा।
बट वो लोग जो है यहाँ जनरल के तौर पे जो है ट्रीट किए जाएंगे, उनको कोई रिजर्वेशन कैटेगरी नहीं मिलेगा अदर स्टेट वालों को। अगर आप बिहार से निवासी हैं तो यस करेंगे, अपना निवास प्रमाण पत्र का सर्टिफिकेट नंबर, इशू डेट और वो अपलोड करेंगे। और यहाँ पूछेगा कि क्या आप जो है इस नीचे वाले जो कैटेगरी दिया गया है E W S, S C, S T, E B C, B C, इसमें से आप बिलोंग करते हैं तो यस करेंगे और अपना कैटेगरी यहाँ से चूज करेंगे। देख रहे हैं ना, यहाँ पे आपको कैटेगरी चूज करना है। एक चीज ध्यान देंगे, बीसी और ईबीसी कैटेगरी वाले में जो है आपको एनसीएल सर्टिफिकेट अपलोड करना है। ध्यान रहे, ये नहीं कि आप केवल कास्ट नहीं, एनसीएल यहाँ मांग रहा है। देखिए इंटर एनसीएलसी सर्टिफिकेट यानी नॉन क्रिमिनल जो सर्टिफिकेट होता है वो आपको यहाँ पे बताना है। अगर कोई एससी एसटी है तो अपना कास्ट सर्टिफिकेट यहाँ पे अपलोड करेगा, अगर कोई ईडब्ल्यूएस है तो अपना ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट यहाँ पे उसकी जानकारी देगा और वो अपना जो है सर्टिफिकेट नंबर, इशू डेट और यहाँ पे आपको बताना है कि आप सर्टिफिकेट इशू बाई बिहार या अदर, कई सारे ऑप्शन है। तो अदर है तो not eligible हो जाएगा, बिहार का ही निवासी मतलब जो है इशू होना चाहिए बिहार से ही, ठीक है। तो बिहार से आप जो है अपना सर्टिफिकेट यहाँ पे देंगे, तो इस तरह से आपको बताना है। और यहाँ अपना कास्ट चूज करना है, जो भी आप कैटेगरी चूज करेंगे ना तो उस कैटेगरी के अंदर जितने भी कास्ट है वो सारा कास्ट यहाँ पे देखने को मिलेगा। वो कास्ट का आप यहाँ से जो है अच्छे से पढ़ेंगे और उसकी चॉइस कर लेंगे कि आप कौन से कास्ट से बिलोंग करते हैं। यहाँ देखिए सिलेक्ट कास्ट नेम, फिर यहाँ पे आपको जो है अपलोड कर देना है पीडीएफ वही। और उसके बाद से पूछ रहा है कि are you grandson granddaughter of freedom fighter, अगर इस तरह के आप कैंडिडेट्स हैं तो यस करेंगे और अपना सर्टिफिकेट वगैरह देंगे, नहीं है तो आप नो करेंगे। यहाँ पे आपको जो डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट की जानकारी देना है, यहाँ पे सर्टिफिकेट नंबर क्या है और कब आपने जो है इशू करवाया हुआ सर्टिफिकेट। उसके बाद यहाँ पे जो है ये भी आपको देना है कि किस जो है चिकित्सा महाविद्यालय अस्पताल से आपने बनवाया हुआ उसकी भी जानकारी यहाँ पे देना, उसका सर्टिफिकेट भी आपको अपलोड करना है। इसके बाद से do you want to pay concessional fee, देखिए यहाँ पे आपको यस नो इस तरह से करना है। अगर आप मान लीजिए सपोज आप एससी से आते हैं और आपको कॉन्सेशनल फी लग रहा है तो आप यहाँ पे यस कर देंगे। जो भी मतलब कैंडिडेट्स यहाँ समझिए एससी एसटी डिसेबल्ड है, विकलांग है बिहार के, तो यहाँ यस कर देंगे। अगर वो नो करेंगे तो उनका पूरा जो जनरल वाला फी लगता है वो लग जाएगा। यहाँ पे अगर आप S C S T disability female से हैं तो आप यहाँ पे यस करेंगे। Are you ex service man, आप एक्स सर्विस मैन है अगर हैं तो यस करेंगे, नहीं है तो नो करेंगे। Are you an NCC cadet, NCC cadet है तो यस करेंगे, अपना एनसीसी के बारे में बताएंगे और उसका सर्टिफिकेट अपलोड करेंगे, नहीं तो नो करेंगे। अब यह पूछ रहा है are you Bihar government employ, अगर आप बिहार गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तो यस करेंगे और अपना डेजिग्नेशन ऑफिस प्लेस बता सकते हैं, नंबर ऑफ अटेम्प्ट बता सकते हैं, नहीं तो आप नो करेंगे। इसके बाद आपको अपना कोरस्पोंडेंस एड्रेस, पत्राचार का पता बताना है। देखिए जो आप यहाँ पे प्रेजेंट एड्रेस लिखेंगे उसी के बेस पे जो है आपका एग्जाम सेंटर डिसाइड होगा। अगर मान लीजिए आप हैं गोपालगंज के और आप पटना में रह के तैयारी कर रहे हैं, जहां भी आप रह रहे हैं उस वहां का एड्रेस आप कोरस्पोंडेंस में डाल दीजिएगा ना, तो वहां पे ही आपका जो है एग्जाम सेंटर दे देगा, पटना में ही दे देगा, यानी पटना के अगल बगल ही देगा, दूर नहीं भेजेगा, ठीक है ना। और बिहार में ही कहीं ना कहीं आपको एग्जाम सेंटर देखने को मिलेंगे। सपोज अगर आप जो है यहाँ पे अपना परमानेंट एड्रेस लिख देते हैं तो आपका गोपालगंज घर है परमानेंट एड्रेस में, तो सपोज आपका गोपालगंज में ही कहीं ना कहीं देगा, समझ रहे हैं ना बात को। तो जो कोरस्पोंडेंस एड्रेस देंगे उसी के अकॉर्डिंग ये लोग एग्जाम सेंटर को डिसाइड करते हैं। परमानेंट एड्रेस में अपना गोपालगंज का दे दीजिए।
तो ऐसे मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, I hope आप समझ गए होंगे। क्योंकि काफी सारे बच्चे का क्या होता है ना कि पढ़ाई डिस्टर्ब हो जाती है, दूर दूर होम सेंटर दे देता है तो वो लोग घर जाते हैं तो काफी सारे पढ़ाई डिस्टर्ब हो जाती है, आने जाने में काफी सारे दिक्कतें का सामना करना पड़ता है। तो ये ट्रिक समझ लीजिए, कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस जहाँ अभी आप रह रहे हैं वहाँ अगर आपको एग्जाम सेंटर चाहिए वहाँ का ये डाल दीजिए, और परमानेंट एड्रेस में आप जो है जहाँ आपका स्थायी निवासी है वहाँ का आप डालिए, ठीक है, इस तरह से। अब यहाँ पे पूछ रहा है कि do you have required essential qualification, यहाँ पे यस रहेगा ही रहेगा। यहाँ ईमेल एड्रेस लिखेंगे, दोबारा इसी ईमेल एड्रेस को यहाँ कंफर्म करेंगे, वेरीफाई कर देंगे। फिर यहाँ मोबाइल नंबर लिखेंगे और गेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल पे ओटीपी जाएगा, ओटीपी यहाँ लिखेंगे, इस कैप्चा कोड को भर के सबमिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म पे क्लिक करेंगे। फॉर्म सबमिट करते हैं फ्रेंड्स, आपका रजिस्ट्रेशन जो है सक्सेसफुली सबमिट हो जाता है। यहाँ पे आपका जो है रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाता है, यूजर नेम और पासवर्ड मिल जाता है। इसे आप नोट कर लेंगे। अब आपको लॉगिन करके फॉर्म को अप्लाई करना है, तो हम इसे नोट कर लेते हैं। आप इसे प्रिंट करना चाहे तो प्रिंट भी जरूर कर लीजिएगा। अब अगेन आपको क्या करना है ना, जहाँ से आपने रजिस्ट्रेशन किया था, यहाँ से आपने अप्लाई किया था, रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो गया। अब आपको यहाँ पे लॉगिन करना है। तो ऊपर में देखिए सेक्शन बना हुआ है लॉगिन का। अब आपको जो यूजर नेम मिला है वो लिखेंगे, जो पासवर्ड मिला वो लिखेंगे, कैप्चा कोड भर के आप जो है लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करते हैं फ्रेंड्स, आपका डैशबोर्ड यहाँ पे ओपन हो जाता है। यहाँ पे आपकी सारी जानकारी शो हो जाता है। यहाँ पे आप जो है अपनी सारी जानकारी को मिला लेंगे, जो भी आपने जानकारी दिया कोई गलती तो नहीं है। अब यहाँ पे आपको देखिए एक ऑप्शन मिलता है एप्लीकेशन फॉर्म का, आप इस पे क्लिक करके एप्लीकेशन फॉर्म पे चले जाएंगे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे आपका एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे देखिए खुल जाएगा। इस प्रकार से आपका जो है यहाँ पे मिनट भी चलना स्टार्ट हो जाएगा और लाइव फोटो यहाँ पे जो है आपको खींचने का ऑप्शन आ रहा है, यानी आपको जो है लाइव फोटो लेना है फॉर्म भरते समय। यहाँ कैमरा ऑन हो चुका है, यहाँ देखिए सारी जानकारी आपकी आ चुकी है। अब यहाँ पे सारी जानकारी को वेरीफाई करते हो आप नीचे आ जाएंगे। नीचे आते ही यहाँ पे आपको ये पद नाम वगैरह पूछ रहा है कि आप बिहार सरकार के सेवक है, ये नो आपने किया था तो ये जानकारी शो हो रहा है। यहाँ आपको सीधे नीचे आना है, यहाँ कुछ नहीं भरना है, सीधा आपको नेक्स्ट कर देना है। ही अब देखिए यहाँ पे आपको जो है इस तरह से जो है आपको आ जाएगा ये फॉर्म। यहाँ पे पूछ रहा है कि सिलेक्ट पोस्ट, कौन कौन से पोस्ट के लिए आप फॉर्म भरना चाहते हैं। तो जितनी वैकेंसी है, जैसे सिक्सटी नाइन्थ जो बीपीएससी है उसके लिए यहाँ पे है, सीडीपीओ का भी पोस्ट है, DSP IT and DSP operational का पोस्ट है, एफओ का पोस्ट है। तो यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है, इसमें से जो भी आप चूज करना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग आप जो है चुनाव करेंगे अपने क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग। मान लीजिए हम यहाँ पे जो है सपोज यहाँ पे हम जो है डीएसपी IT के लिए चूज करते हैं, तो यहाँ पे आपका विषय जो है इसी तरह से पूछेगा कि आपने ग्रेजुएशन जो है IT वगैरह से किया है तो ही आप जो है इस वाले पोस्ट पर आवेदन दे सकते हैं। जैसे यहाँ देखिए इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग वाले बच्चे यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं जो इससे जो है ग्रेजुएशन कंप्लीट किया हुआ है। अगर इसको हटा देंगे ना तो यहाँ देखिए ग्रेजुएशन जो है हट जाएगा। और एफ ए ओ के लिए भी सब्जेक्ट यहाँ पे अलग है, कॉमर्स, इकोनॉमिक, मैथमेटिक्स, स्टेटिक, इसमें से कोई आप किया हुआ है तो ही आप जो है एफ ए ओ के लिए आवेदन दे सकते हैं। तो अगर आप इस तरह के कैंडिडेट्स हैं तो आप जो है इस तरह के मतलब आपने विषय से जो ग्रेजुएशन किया हुआ है तो आप जो है ये दोनों के लिए एलिजिबल है, फॉर्म भर सकते हैं। अगर मान लीजिए आप जो है इन दोनों के लिए एलिजिबल नहीं है तो इसको अनटिक कर दीजिए, सिर्फ ग्रेजुएशन जो है आप किसी विषय से किए हैं तो आप फॉर्म भर सकते हैं सिक्सटी नाइन्थ और सीडीपीओ के लिए। बाकी ये दो विषय के लिए अलग अलग जो है क्वालिफिकेशन अलग अलग स्ट्रीम के साथ मांगा गया है तो उसके अकॉर्डिंग आप देख लेंगे। अब यहाँ पे कैसे भरना है, सबसे पहले आपको मैट्रिक की जानकारी भरनी है कि मैट्रिक का विषय क्या है तो सभी विषय का आप जो है नाम यहाँ पे लिख देंगे, जैसे हिंदी लिखना है, इंग्लिश लिखना है, जो भी आपने विषय पढ़ाई किया हुआ है, मैथ पढ़े होंगे, सोशल साइंस, साइंस, संस्कृत जो भी है। सेशन बताएंगे कि आपका जो है मैट्रिक का पास आउट किया। सपोज आपका मैट्रिक का रिजल्ट दो हजार तेरह में बना है तो आपका मैट्रिक हो जाएगा दो हजार बारह से लेकर दो हजार तेरह, ऐसे जो है आप सेशन को दे देंगे। फिर उत्तीर्ण वर्ष दो हजार तेरह हो जाएगा। सपोज मैं बता रहा हूँ, आपका जो भी है वो अपने अकॉर्डिंग बताएंगे। विद्यालय का नाम बताएंगे, किस विद्यालय से आपने पास किया हुआ है, बोर्ड या विश्वविद्यालय का नाम बताएंगे, किस बोर्ड से आपने जो है मैट्रिक पास किया हुआ है, प्राप्तांक आपको कितना अंक जो है मिला हुआ है प्राप्तांक में यहाँ पे, और फुल मार्क्स कितना का था, फुल मार्क्स पूर्णांक यहाँ पे लिखेंगे, और परसेंटेज यहाँ पे आपको बतानी है। उसी तरह से ग्रेजुएशन का जो है आपको विषय बताना है, सत्र बताना है, उत्तीर्ण ईयर कब आपने उत्तीर्ण किया हुआ था, इंस्टीट्यूट और बोर्ड का नाम, फिर जो है कितना में कितना नंबर मिला, परसेंटेज क्या है। फिर यहाँ पे अपलोड सर्टिफिकेट, यहाँ मैट्रिक का सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है, सर्टिफिकेट नंबर लिखेंगे, इशू डेट कब आपका जो है सर्टिफिकेट इशू है वो लिखेंगे, और उसका सर्टिफिकेट यहाँ पे सौ के बी से कम जो है पीडीएफ फाइल बना के अपलोड करेंगे। फिर ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे उसका सर्टिफिकेट नंबर, इशू डेट और उसका सर्टिफिकेट यहाँ पे आपको अपलोड करनी है। यहाँ पूछ रहा है कि आप जो है अंतिम पूर्व नियोजन का विवरण दीजिए, अपना प्रीवियस एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स आपको देना है। अगर आप इस तरह कैंडिडेट्स हैं तो यस करके अपना जो है प्रीवियस जो है रोजगार का जो है जानकारी दे सकते हैं, नहीं तो नो कर देंगे। अब यहाँ पूछ रहे थे कि सरकारी बिहार लोक सेवा आयोग विश्वविद्यालय अन्य किसी आयोग द्वारा जो है परीक्षा से निष्कासित या अयोग्य घोषित किए गए हैं तो आप यस में आपको बता देना है। फिर उम्मीदवार ने जिन जिन स्थानों पर विगत तीन वर्षों में छह माह से अधिक निवास किया उसका विवरण देना है। तो आपको जो है प्लेस ऑफ स्टे, कहाँ आपने पिछले जो है छह माह से अधिक दिन तक आपने निवास किया हुआ है, ये आपको बना है, बताना है। यहाँ देखिए लिखा हुआ है उम्मीदवार ने जिन जिन स्थानों पर विगत तीन वर्षों में छह माह से अधिक निवास किया है उसी का विवरण देना है, बाकी आप विवरण नहीं देंगे। यहाँ पे आपको बताना है स्टे कहाँ निवास स्थान था और कब से कब तक आपने रहा और फुल एड्रेस उसका लिख देंगे। इस तरह से तीन बॉक्स है, आपको अपने अकॉर्डिंग देना है। आपकी जो है हाइट क्या है सेंटीमीटर में, फीट में और इंच में, मतलब यहाँ पे आपको सेंटीमीटर में बताना है, फिर इसको कन्वर्ट कर लीजिएगा फीट में, फीट में बता देंगे, फिर फीट को जो है कन्वर्ट करके इंच में बता देंगे। छाती की चौड़ाई आपको बतानी है, तो यहाँ पे नॉर्मल कितना है सेंटीमीटर इंच में और फुलाने पर कितना हो रहा है ये आपको बताना है। यहाँ पे आपको जो है दो पर्सन का जो है आपको नाम देना है, बट उसके साथ कोई आपका रिलेशन नहीं हो, लेकिन वो आपको जानते हो पिछले छह महीने से। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से लिखा हुआ है, आप पढ़ लेंगे कि पूर्व विवरण जो उम्मीदवार को छह महीने से अधिक से जानते हो उससे संबंधित न हो, वैसे लोगों का यहाँ पे रेफरेंस में दे देना है। घर के लोगों का ना दीजिएगा, किसी दोस्त को आप दे सकते हैं, किसी आस पड़ोस के लोगों को आप दे सकते हैं नाम। फिर उम्मीदवार का एक शारीरिक पहचान, बॉडी में क्या पहचान है, इसकी जानकारी आपको यहाँ पे देना है। और यहाँ पे आपको लाइव फोटो खींचना है, क्लिक टू कैप्चर इमेज। यहाँ पे आपको क्या करना है, इस पे क्लिक करेंगे ना आपका फोटो यहाँ पे तुरंत जो है दिखा देगा। रीटेक करेंगे तो दोबारा रीटेक हो जाएगा। ये कि जो भी आपने जानकारी यहाँ पे दिया है वो सब चीज सही है कि नहीं है। अगर इसमें कुछ भी गलती है तो आप इसे प्रीवियस जाके सुधारेंगे, नहीं गलती है तो सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करेंगे, आपका फॉर्म जो है फाइनल सबमिट हो जाएगा। फाइनल सबमिट करने के बाद से फ्रेंड्स अब आप जो है डैशबोर्ड पे आ जाएंगे। यहाँ पे फॉर्म फाइनल सबमिट करने के बाद से डैशबोर्ड पे आप दोबारा लॉगिन करके आ सकते हैं और यहाँ पे आपको फी पेमेंट का ऑप्शन मिलेगा तीसरा स्टेप में। तो तीसरा स्टेप आपका फी पेमेंट जमा करना होगा। आप जो फी पेमेंट जमा करेंगे और फॉर्म को जो है फाइनल प्रिंट आउट निकाल के अपने पास हार्ड कॉपी रख लेंगे। तो हमने जो है इस प्रकार से बताया फ्रेंड्स की कैसे आपको जो है बीपीएससी का फॉर्म को भरना है, जिसमें मैंने आपको तीन जो है स्टेप को डिस्कस किया। पहला स्टेज मैंने जो है रजिस्ट्रेशन करके आपको बताया, दूसरा स्टेज मैंने जो है लॉग इन करके फॉर्म फिल करके बताया और तीसरा स्टेप में आपको जो है यहाँ पे लॉग इन करके आपको जो है फी पेमेंट जमा कर लेनी है। फॉर्म जैसे आप कंप्लीट कर लेंगे एप्लीकेशन फॉर्म, उसके बाद जो है आपका यहाँ पे फी वाला ऑप्शन इनेबल मिलेगा और फी लास्ट में आपको जमा करनी है तीसरे स्टेज में। फी जब तक जमा नहीं करेंगे आपका फॉर्म फाइनल सबमिट नहीं माना जाएगा। और फी जमा करने के बाद से फ्रेंड्स आपको जो है फॉर्म डाउनलोड करने का भी ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा फी पेमेंट कंप्लीट करने के बाद से। और यूजर आईडी पासवर्ड जो आपको मिला है उसे आप जो है अपने पास सुरक्षित रखेंगे। इन द फ्यूचर जब एडमिट कार्ड आएगा या आंसर की जारी होगा वो सब जो है उसी यूजर आईडी पासवर्ड के थ्रू आप लॉग इन करके फ्यूचर में चीजों को चेक कर सकते हैं। I hope friends आपको जानकारी समझ में आ गया होगा। आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट।